प्रश्चार दोस्तों चाहते हैं कि उनके विवा सही टाइब पर हो जाए चाहें वे लड़का हो ये लड़की हो हर किसी के फैमली मेंबर ये ही चाहते हैं कि उनका विवा उनकी सही एज में हो जाए लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि विवा होने की तयारी तो होती है लेकिन जब लड़का देखने जाते हैं और फिर लड़की देखने जाते हैं तो उसमें कोई न कोई कमी निकलाती है या फि जब भी आप इस नान करने के लिए जाएं तो इस बंडी में पानी में उस बंडी के पानी में एक जटकी हल्दी डाल दें और उससे सुखाथ रोज करते हैं तो आपका विवास इए हो जाएगा लेकिन यह उपाएं आपको एक महलेतर करना होगा नमबर तो यदि आप चाहते हैं कि आपका विवा जल्दी और सही समय पर हो जाए तो इसके लिए आप एक छोटा सा पीले कलर का कपड़ा रख सकते हैं या फिर आप एक क्रुमाल ले सकते हैं जो पीले कलर का हो उसे आपने हमेशा पॉकिट में रखें ताकि वहे आपके लिए शादि का सुबसमाचार लेकर आए और यदि संभब नहीं हो पा रहा है तो आप बुद्दवार के दिन गड़ेश भगवान की पूजा कर सकते हैं गड़ेश भवान की पूजा करने के साथ साथ आप धूग बत्ती अगर बत्ती करें और भगवान गड़ेश को भी आप दुर्वा घास चड़ाएं ऐसा करने से आप किस जल्दी ही विवा योग बन जाएगा और यदि आप पीले कलर की लटू भी भगवान गड़ेश को चड़ाते हैं तो ऐसा करने से भी आपको जल्दी ही विवा का सुबसमाचार मिलेगा नमबर चार यदि आप चाहते हैं कि आपका विवा हो जाए तो उसके लिए आप कमले में पीपल का पौधा लगा सकते हैं और उसे आप सीजते रहें और उस पर दूबती और पुझा करना ना भूले ऐसा करने से आपको जल्दी ही विवा के सुबसमाचार मिलेगा यदि आप चाहते हैं कि आपको कोई भी परिशानी ना हो कोई भी रुकावटे ना आए आपके विवा में तो उसके लिए आप किसी भी शादी में जा रहे हैं दूला हो या दूलन तो उसके लिए यदि आप चाहते हैं कि आप शादी जल्दी हो जाए तो उसके लिए आप उनकी मेहदी में से थोड़ी सी मेहदी अपने हाथों में सर्वू लगाए ऐसा करने से भी विवा योग चल्दी बनता है और आप गुरवार के दिन गाय को गोड़ और रोटी दे सकते हैं ऐसा करने से भी आपके विवा जल्दी हो जाएगा यह है वह सरल से उपाय यदि आप इन सरल से उपायो को करते हैं तो आपके जल्दी ही विवा खने के योग बन जाएगे और मेरी इस वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले